अब हम लोग जनन क्रिया संबंधी दबाव को जानेंगे। तो देखिए जनन क्रिया संबंधी में किस तरह का दबाव होता है। पहला पॉइंट की अगर हम बात करें तो लिखा है कि जनन क्रिया अथवा गर्भधारण के लिए हमारे मित्रों का दबाव हो सकता है। विवाह एवं संतानोत्पत्ति के लिए पारिवारिक दबाव भी हो सकता है। संतानोत्पत्ति से बचकर रहने का सरकारी तंत्र की ओर भी दबाव हो सकता है। ये कुछ दबाव हैं जो जनन क्रिया अथवा गर्भधारण या जनन संबंधी प्रक्रियाओं में देखने को मिलता है। जैसे कि जनन क्रिया अथवा गर्भधारण के लिए मित्रों का दबाव होता है, मतलब हो सकता है, और विवाह और संतान उत्पत्ति का दबाव, पारिवारिक दबाव हो सकता है। संतान उत्पत्ति से बच के रहने के लिए सरकारी तंत्र के प्रति भी दबाव हो सकता है। अब समझते हैं यौन क्रिया से उत्पन्न रोग। तो जीवाणुजनित रोग के रूप में गोनोरिया तथा सिफिलिस हो सकता है। गोनोरिया और सिफिलिस जो है वो जीवाणु से उत्पन्न होने वाला रोग है और ये यौन क्रिया द्वारा उत्पन्न होता है। दूसरे ग्रुप में अगर हम बात करें तो वायरस द्वारा होने वाला रोग जैसे कि मस्सा तथा एच आई वी एड्स, जो कि ये दोनों वायरस के द्वारा होने वाला रोग है और ये भी यौन क्रिया से उत्पन्न रोग है। नोट में देखिए, शिश्न के लिए आवरण, शिश्न के ऊपर आवरण आता है अथवा कॉन्डोम के प्रयोग से अगर इसका प्रयोग होता है तो अनेक रोगों के संचरण का कुछ सीमा तक निरोध संभव है। मतलब कई ऐसे रोग हैं जिसको हम लोग रोका जा सकता है अगर शिश्न के लिए आवरण और कॉन्डोम का प्रयोग होता है तो। अब जानेंगे गर्भ धारण रोकने के उपाय, कैसे गर्भधारण को रोका जाए। तो पहला है यांत्रिक अवरोध, जिसमें क्या होता है कि शुक्राणु अंडकोशिका तक नहीं पहुंचता है, मतलब शुक्राणु को अंडकोशिका तक पहुंचने नहीं दिया जाता, मतलब मिलने नहीं देता है शुक्राणु को और अंडकोशिका को। इसमें क्या होता है, शिश्न को ढकने वाले कॉन्डोम अथवा योनि में रखने वाले अनेक युक्तियों का उपयोग किया जाता है। दूसरा है हार्मोन संतुलन में परिवर्तन, जिससे क्या होता है कि अंड का मोचन नहीं होता, मतलब अंड का उत्सर्जन नहीं होता है। तो इसमें क्या होता है, ये दवाएं सामान्यतः गोली के रूप में ली जाती हैं।
तीसरा तरीका है लूप अथवा कॉपर टी का गर्भाशय में स्थापित करना। चौथा है शल्य क्रिया द्वारा अंडवाहिनी को अवरुद्ध करके, अंडवाहिनी को रोक दिया जाए शल्य क्रिया करके, तो ये भी गर्भधारण को रोकने का उपाय है। इसी प्रकार पुरुषों में भी शल्य क्रिया द्वारा शुक्रवाहिकाओं को अवरुद्ध कर दिया जाता है। तो ये कुछ सामान्य तरीकाएँ हैं जिससे गर्भधारण को रोका जाता है।